नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर सिंह आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर पुनः आप सभी का एक बार स्वागत करता हूँ। दोस्तों, यह रसायन विज्ञान से संबंधित हमारी तीसरी क्लास है। इससे पहले हम हम लोगों ने दो क्लासों पर चर्चा कर चुके हैं और उन क्लासों में हम लोगों ने रसायन विज्ञान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा की है। उसी क्रम में दोस्तों, हम लोग अपने इस वीडियो में भी अन्य कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यह वीडियो आप लोग अंत तक ज़रूर देखें और यह वीडियो आपकी आने वाली आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आज हम लोग कुछ प्रमुख तत्व और उनकी परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या उस पर चर्चा करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग देखते हैं हाइड्रोजन। हाइड्रोजन इसकी परमाणु संख्या कितनी है? एक। और द्रव्यमान संख्या कितनी है? एक। दोस्त, दूसरे नंबर पर दोस्तों हीलियम। हीलियम की परमाणु संख्या दो, द्रव्यमान संख्या चार। लिथियम, इसकी परमाणु संख्या तीन और द्रव्यमान संख्या सात। बेरिलियम बेरिलियम की परमाणु संख्या चार है और द्रव्यमान संख्या आठ है। अगले क्रम पर दोस्तों बोरान बोरान की परमाणु संख्या कितनी? पाँच है और द्रव्यमान संख्या ग्यारह है। अगले क्रम पर दोस्तों कार्बन कार्बन की परमाणु संख्या छः और द्रव्यमान संख्या बारह है। अगले क्रम पर दोस्तों, अगले क्रम पर है नाइट्रोजन नाइट्रोजन की परमाणु संख्या सात है और द्रव्यमान संख्या चौदह है। अगले क्रम पर दोस्तों ऑक्सीजन ऑक्सीजन की परमाणु संख्या आठ और द्रव्यमान संख्या सोलह है। अगले क्रम पर दोस्तों फ्लोरीन फ्लोरीन की परमाणु संख्या नौ और द्रव्यमान संख्या उन्नीस है। अगले क्रम पर दोस्तों नियान नियान की परमाणु संख्या दस और द्रव्यमान संख्या बीस है। अगले क्रम पर दोस्तों सोडियम सोडियम की परमाणु संख्या ग्यारह और द्रव्यमान संख्या तेईस है। अगले क्रम पर दोस्तों मैग्नीशियम मैग्नीशियम की परमाणु संख्या बारह और द्रव्यमान संख्या चौबीस है। अगले क्रम पर दोस्तों एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम की परमाणु संख्या तेरह और द्रव्यमान संख्या सत्ताईस है। एल्यूमिनियम की परमाणु संख्या तेरह है और द्रव्यमान संख्या सत्ताईस है। अगले क्रम पर दोस्तों सिलिकॉन सिलिकॉन की परमाणु संख्या चौदह और द्रव्यमान संख्या अट्ठाईस है। अगले क्रम पर दोस्तों फास्फोरस फास्फोरस की परमाणु संख्या पंद्रह और द्रव्यमान संख्या इकतीस है। अगले क्रम पर दोस्तों सल्फर सल्फर की परमाणु संख्या सोलह और द्रव्यमान संख्या बत्तीस है।
अगले क्रम पर दोस्तों क्लोरीन, क्लोरीन की परमाणु संख्या सत्रह और द्रव्यमान संख्या पैंतीस पॉइंट पाँच है। अगले क्रम पर दोस्तों आर्गन, आर्गन की परमाणु संख्या अठारह और द्रव्यमान संख्या चालीस है। अगले क्रम पर दोस्तों पोटेशियम, पोटेशियम की परमाणु संख्या उन्नीस और द्रव्यमान संख्या चालीस है। अगले क्रम पर दोस्तों कैल्शियम, कैल्शियम की परमाणु संख्या बीस और द्रव्यमान संख्या चालीस है। दोस्तों ये कुछ हमारे तत्व, उनकी परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या थी। ये दोस्तों बीस तक की हैं और इन, इन बीस तक की जानकारी आप लोगों को तो अवश्य होनी चाहिए। तो इनकी परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या आप लोग अवश्य याद कर लें। हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग कुछ प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। दोस्तों सबसे पहला प्रश्न है, परमाणु के नाभिक में कौन से कण होते हैं? परमाणु के नाभिक में कौन से कण होते हैं? तो दोस्तों परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन, ये दोनों कण परमाणु के नाभिक में पाए जाते हैं, प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन। और प्रोटॉन पर दोस्तों पॉजिटिव चार्ज होता है और न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता, ये उदासीन न्यूट्रल होते हैं। अगले क्रम पर दोस्तों इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को कैथोड किरण भी कहते हैं, इलेक्ट्रॉन को कैथोड किरण भी कहते हैं। अगले क्रम पर दोस्तों प्रोटॉन, प्रोटॉन को एनोड किरण भी कहते हैं, इलेक्ट्रॉन को कैथोड किरण कहते हैं और प्रोटॉन को एनोड किरण कहते हैं। अगले क्रम पर दोस्तों प्रोटॉन स्थायी कण है जबकि इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन अस्थायी कण है। प्रोटॉन जो है वो स्थायी कण है जबकि इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन अस्थायी कण हैं। अगले क्रम पर दोस्तों इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में इलेक्ट्रॉन सबसे हल्का मौलिक कण है और जबकि न्यूट्रॉन सबसे भारी कण है। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में इलेक्ट्रॉन सबसे हल्का मौलिक कण है, इलेक्ट्रॉन सबसे हल्का है जबकि न्यूट्रॉन सबसे भारी कण है। अगले क्रम पर दोस्तों इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की भेदन क्षमता, तो इनकी भेदन क्षमता घटते हुए क्रम में दोस्तों सबसे ज़्यादा भेदन क्षमता किसकी होती है? न्यूट्रॉन की, उससे कम प्रोटॉन की और सबसे कम इलेक्ट्रॉन की। तो दोस्तों सबसे ज़्यादा भेदन क्षमता किसकी है? न्यूट्रॉन की, उससे कम प्रोटॉन की और सबसे कम इलेक्ट्रॉन की। अगले क्रम पर दोस्तों नील बोर, नील बोर का परमाणु मॉडल कब आया? दोस्तों नील बोर का परमाणु मॉडल 1914 में आया, 1914 में। अगले क्रम पर दोस्तों नाभिक के चारों ओर कक्षाओं की संख्या, तो दोस्तों नाभिक के चारों जो कक्षाएँ होती हैं उनकी संख्या सात होती है। कितनी? सात। ये कक्षाएँ K L M N O P और क्यू, ये सात कक्षाएँ होती हैं नाभिक के चारों ओर। और दोस्तों इन इन कक्षाओं में जो ऊर्जा का क्रम है वो वो आप लोग देख लीजिएगा। ये दोस्तों ऊर्जा का क्रम बढ़ते हुए क्रम में लिखा गया है। सबसे कम होता है ऊर्जा सबसे कम किस कक्षा में थी? के, उससे अधिक एल, फिर M, N, O, P, Q. या दोस्तों कक्षा में जो ऊर्जा का क्रम है बढ़ते हुए क्रम में लिखा गया है, तो इस, इसको आप लोग देख लीजिएगा। अगले क्रम पर दोस्तों, यदि कोई इलेक्ट्रॉन अपनी निश्चित कक्षा में रहकर नाभिक के चारों ओर चक्कर लगा रहा हो तो उस, उसके ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होगा। दोस्तों इलेक्ट्रॉन अगर अपनी निश्चित कक्षा में रहकर नाभिक के चारों ओर अगर चक्कर लगा रहा है तो उसकी ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अगले क्रम पर दोस्तों एल्यूमिनियम की परमाणु संख्या एवं द्रव्यमान संख्या। दोस्तों मैंने ऊपर ही आप लोगों को बीस तक के तत्वों तत्वों की परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या उन पर चर्चा की है। दोस्तों उसमें एल्यूमिनियम की परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? तो एल्यूमिनियम की दोस्तों परमाणु संख्या तेरह और द्रव्यमान संख्या सत्ताईस होती है। अगले क्रम पर दोस्तों, किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की कुल संख्या क्या कहलाती है? किसी भी नाभिक, किसी भी किसी भी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या क्या कहलाती है? तो दोस्तों नाभिक में आपको पता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दो कण पाए जाते हैं और इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता है कक्षाओं में। दोस्तों इसमें जो प्रोटॉन की संख्या नाभिक में होती है वह परमाणु संख्या कहलाती है। परमाणु संख्या, परमाणु संख्या को जेड से प्रदर्शित करते हैं। परमाणु संख्या को जेड से प्रदर्शित करते हैं। दोस्तों यहाँ से क्या हुआ, प्रोटॉन की संख्या परमाणु संख्या के बराबर होती है। अगले क्रम पर दोस्तों सल्फर की परमाणु संख्या एवं द्रव्यमान संख्या। सल्फर की परमाणु संख्या एवं द्रव्यमान संख्या, तो सल्फर की परमाणु संख्या सोलह और द्रव्यमान संख्या कितनी, बत्तीस होती है। अगले क्रम पर दोस्तों किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या के योग को क्या कहते हैं? किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या के योग को क्या कहते हैं? दोस्तों द्रव्यमान संख्या या परमाणु द्रव्यमान कहते हैं इनको। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या के योग को द्रव्यमान संख्या या परमाणु द्रव्यमान कहते हैं। दोस्तों द्रव्यमान संख्या, परमाणु द्रव्यमान या परमाणु भार, यह तीनों एक ही बात हैं। और परमाणु संख्या और या परमाणु क्रमांक, ये दोनों एक बात होते हैं। अगले क्रम पर दोस्तों परमाणु संख्या या द्रव्यमान संख्या या परमाणु भार, इसको ए से प्रदर्शित करते हैं। नीचे लिखा है ए बराबर पी प्लस एन, मतलब ए बराबर प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन या ए बराबर जेड प्लस एन। जेड जैसे आपको आपको पहले ऊपर बता चुके हैं कि परमाणु संख्या को जेड से प्रदर्शित करते हैं और परमाणु संख्या बराबर न्यूट प्रोटॉन की संख्या। तो दोस्तों ए बराबर जेड प्लस एन मतलब प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। अगले क्रम पर दोस्तों ग्यारह एन ए तेईस। दोस्तों इसमें पूछा गया है कि परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक, इसकी संख्या पूछी गई। तो दोस्तों आपको पता है कि इसकी परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक के नीचे जो ग्यारह लिखा ये होता है, तो परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या ग्यारह है इसमें, और परमाणु द्रव्यमान या द्रव्यमान संख्या या परमाणु भार यह कितना है, इसमें तेईस है, या तेईस है। तो परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक ग्यारह और परमाणु द्रव्यमान या द्रव्यमान संख्या या परमाणु भार यह तेईस है। अगले क्रम पर दोस्तों आणविक सूत्र तथा मूलानुपाती सूत्र में संबंध। तो दोस्तों आणविक सूत्र तथा मूलानुपाती सूत्र में संबंध क्या होता है? तो आणविक सूत्र बराबर दोस्तों एन गुणे मूलानुपाती सूत्र, जहाँ एन बराबर एक दो तीन चार पाँच इट इज. अगले दोस्तों एन बराबर क्या हो जाता है? आणविक सूत्र बटे मूलानुपाती सूत्र। एन बराबर आणविक सूत्र बटे मूलानुपाती सूत्र। आगे दोस्तों इसी पर एक प्रश्न दिया गया है, benzene C six S H six, इसका, इसके लिए एन का मान ज्ञात करें। बेंजीन के लिए एन का मान ज्ञात करें। दोस्तों एन बराबर क्या होता है? एन बराबर होता है आणविक सूत्र बटे, बटे मूलानुपाती सूत्र। एन बराबर आणविक सूत्र बटे मूलानुपाती सूत्र। दोस्तों इसका आणविक सूत्र बेंजीन के क्या है? C six, C six H six, और, और मूलानुपाती सूत्र क्या है? सी एच। दोस्तों इसको हल करते हैं जब, तो सी का जो परमाणु संख्या है वो कितनी है? बारह है, और एच की परमाणु संख्या कितनी है? एक है। तो इसको जब दोस्तों हल करेंगे तो अठहत्तर बटे तेरह आएगा और उसको, इसको काटने पर एन बराबर छः आ जाएगा। दोस्तों इसको आप लोग ऐसे प्रश्नों को ध्यान रखिएगा। बेंजीन के लिए एन का मान, एन बराबर क्या होता है? आणविक सूत्र बटे मूलानुपाती सूत्र। अगले क्रम पर दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं। किसी परमाणु के बाहरी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की कुल संख्या संयोजी इलेक्ट्रॉन कहलाती है। किसी परमाणु, परमाणु के बाहरी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की कुल संख्या संयोजी इलेक्ट्रॉन कहलाती है तथा अंदर सभी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कोर इलेक्ट्रॉन कहलाती है। कोर इलेक्ट्रॉन कहलाती है। दोस्तों जो बाहरी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की कुल संख्या संयोजी इलेक्ट्रॉन कहलाती है और जो अंदर के अंदर जो सभी इलेक्ट्रॉन होते हैं उन वह कोर इलेक्ट्रॉन कहलाती है। तो दोस्तों जैसे उदाहरण देख, देख लेते हैं, सोडियम एन ए, इसका परमाणु क्रमांक क्या है? ग्यारह। तो इसको दोस्तों हम लोग कक्षा में विभाजित करेंगे दो आठ एक, तो इसमें संयोजी इलेक्ट्रॉन कितना होगा? एक। बाहरी कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन है? एक। तो दोस्तों इसका संयोजी इलेक्ट्रॉन कितना होगा? एक। और कोर इलेक्ट्रॉन दोस्तों अंदर की जो सभी अंदर की जो बची हुई कक्षाएँ हैं उनको जोड़ करके कोर, कोर इलेक्ट्रॉन होता है, तो इसमें कोर इलेक्ट्रॉन कितना है? आठ प्लस दो दस। इसी प्रकार दोस्तों अगले क्रम पर दोस्तों हम लोग देख लेते हैं दूसरा एग्जाम्पल अपना एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम का परमाणु क्रमांक है तेरह। दोस्तों इसमें संयोजी इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? आखिरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? तीन। तो दोस्तों संयोजी इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? तीन। और कोर इलेक्ट्रॉन अंदर की दोनों कक्षाओं में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? दो और आठ। तो दोस्तों कोर इलेक्ट्रॉन हो गए दस। इसीलिए इसी प्रकार दोस्तों हम लोग आगे अपने अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। संयोजी इलेक्ट्रॉन संयोजी इलेक्ट्रॉन जो है वो एक से आठ तक होती है। संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या जो है वो एक से आठ तक होती है। और दोस्तों अगले और अंतिम अपने जो प्रश्न है इस पर बढ़ हम लोग चर्चा कर रहे हैं, हीलियम को छोड़कर सभी अक्रिय गैसों के बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। जो हीलियम है इसको छोड़कर अन्य जो सभी अक्रिय गैसें हैं उनके बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, जबकि हीलियम के बाहरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। हीलियम को छोड़कर सभी अक्रिय गैस जो हैं उनके बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, जबकि हीलियम के बाहरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा हो, अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों यह वीडियो आप लोगों की आने वाली आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हो रह सकता है, इसीलिए आप लोग इस वीडियो को अधिक से अधिक बार देखें। और दोस्तों हम लोग इसके आगे चर्चा अपने अगले वीडियो में करते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।